Welcome to my channel civil Sachin Bisen. जैसा कि आप सभी को पता है, हमारे चैनल में बेसिक नॉलेज से रिलेटेड सभी प्रकार की वीडियोस आप तक पहुंचाई जा रही है और इसकी एक सीरीज चल रही है, तो जिसको आप प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो बाय वीडियो देख सकते हैं और आपका जो भी CIVIL ENGINEERING से रिलेटेड नॉलेज है उसको बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप CIVIL ENGINEERING के स्टूडेंट हैं या फिर CIVIL ENGINEERING की ट्रेड में इंटरेस्ट रखते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन साबित होगा। तो चलिए देखते हैं आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं COMPONENTS OF BUILDING। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको बिल्डिंग प्लानिंग से रिलेटेड सभी प्रकार की जानकारी मिलेगी। यहाँ पर हम देखेंगे बिल्डिंग के हर एक कंपोनेंट को, हर एक पार्ट को किसे क्या बोलते हैं और इसका कहाँ पर यूज होता है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले जो हम स्टार्ट करेंगे, इसे हम यहाँ नीचे से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले जब भी हम बिल्डिंग का वर्क करेंगे तो सबसे पहले हमको क्या है, फाउंडेशन करना पड़ता है अपने प्लॉट एरिया में। तो यू, वो जो हमारा पहला जो स्टेप रहता है वो फाउंडेशन रहता है। देन सेकंड स्टेप जो हमारा रहता है वो ग्राउंड, ग्राउंड फ्लोर तक हमें आना रहता है। तो हमारा ये ग्राउंड फ्लोर आपको देख, देखने को मिल रहा होगा। देन उसके बाद हम एक बेसमेंट डालते हैं जहाँ पर हमारा सरिया वरिया से वर्क होता है, वो बेसमेंट कहलाता है। ये आप देख रहे होंगे, ये बेसमेंट एरिया है। देन इसके बाद आता है एक प्लिंथ लेवल। तो जहाँ पर आपका जो, अ, फर्श रहता है कमरे का, वो उसके ऊपर प्लिंथ लेवल रहता है, ठीक है। तो प्लिंथ लेवल के ऊपर वो फर्श रहता है। तो ये प्लिंथ लेवल हो गया आपका। देखिए आपने बेसमेंट के ऊपर प्लिंथ लेवल हुआ। देन उसके बाद हम करते हैं डीपीसी बोलते हैं, जो वो होता है डंप प्रूफ कोर्स होता है। तो वो प्लिंथ लेवल जो रहता है, ये जो प्लिंथ लेवल इसके ऊपर हम करते हैं एक डीपीसी करते हैं जो सरिया की रहती है। देन उसके बाद हम फ्लोर करते हैं। फ्लोर का मतलब जहाँ पर फर्श वर्श रहता है हमारे मकान का, तो वो वहाँ पर फ-, अ, फ्लोर होता है। देन उसके बाद हम बात करते हैं तो फ्लोर को फिनिश किया जाता है। देन यहाँ पर, अ, ये जो ब्रिक वर्क्स है वो किया जाता है। और फिर आता है हमारा विंडो वाला पोर्शन। तो यहाँ पर विंडो देते हैं हम लोग। तो ये विंडो आप देखिए पार्ट स्टेप बाय स्टेप आपको समझा रहे हैं। देन इसके बाद हम आ जाते हैं लिंटल लेवल में। तो जस्ट जहाँ पर विंडो का टॉप, टॉप एज रहता है वहाँ से चालू होता है लिंटल लेवल, जहाँ पर हम सज्जा डालते हैं वो विंडो के जस्ट ऊपर से सज्जा जाता है, तो उसी को बोलते हैं लिंटल लेवल या फिर एल बीम बोलते हैं, ठीक है। लिंटल लेवल तक हमारा वर्क होने के बाद फिर हम उस पर फिर 3 से लेकर 4 इंच या अकॉर्डिंग टू योर स्ट्रक्चर आप ब्रिक वर्क करते हैं। ब्रिक वर्क करने के बाद ब्रिक जो मेजनरी वर्क होता है वो किया, ये देखिए आपने ये किया, <clears throat> ये हमारा लिंटल लेवल हुआ, जहाँ यहाँ से नीचे खिड़की हो गई हमारी विंडोज वगैरह, ठीक है। तो ये हो गया आपका लिंटल लेवल। यहाँ पर आपको देना पड़ता है वेंटिलेशन वगैरह यहाँ पर देना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। देन हम अब ये हमारा ब्रिक वर्क हो गया यहाँ पर लिंटल लेवल के ऊपर। देन अब हमें यहाँ पर छत ढालना होता है। तो ये जस्ट इसके ऊपर क्या होता है, सीधे छत एक बीम डल के छत ढाल दिया जाता है, रूफ स्लैब हो जाता है यहाँ पर, यानी कि शटरिंग करके। देन इसके बाद आपको आ जाता है जो ऊपर जो आसपास की जो आप देहात की भाषा में झड़पी बोल सकते हैं, उसे बोलते हैं पैरापेट। तो जैसा कि आजकल मॉडर्न हाउसेस का जब कंस्ट्रक्शन होता है तो पूरा खेल ये पैरापेट डिजाइन का ही रहता है। हर यूनिक प्रकार के पैरापेट डिजाइन का उपयोग कर रहे हैं तो दोस्तों हमारे चैनल में आपको फ्रंट व्यू देखने को मिल जाएगा, फ्रंट एलिवेशन देखने को मिल जाएगा। आप वहाँ से भी उठा के अपने घर के लिए बहुत अच्छी ड्राइंग को तैयार कर सकते हैं और अपना घर को अट्रैक्टिव बना सकते हैं। वहाँ पर आपको पैरापिट डिज़ाइन भी देखने को मिलेगी और जो फ्रंट का पोर्शन है वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये था आज हमारा लेक्चर की कंपोनेंट्स ऑफ बिल्डिंग के बारे में। तो दोस्तों आशा है आज का ये लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा। आप इस पिक्चर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और यहाँ पर आप यदि कोई कहीं कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो आप वहाँ जाके विजिट कर सकते हैं, वही आपका फील्ड फील्ड स्टडी जो हो जाएगी वहाँ पर हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो यही था आपका बेसिक नॉलेज आज का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.